दोस्तो स्वागत है आप सभी का keyword research tool के series के इस second video में जिसमें हम लोग देखेंगे आज uber suggest ये free tool ये tool बहुत लोग यूज़ करते है लेकिन अभी ये फिलाल दीन के बस तीमी searches देते है तो हर एक tool की तरह यहाँ पर search box है यहाँ से अब country select कर सकते हैं और यहाँ से अपको search पर click करना है हम पिछले वीडियो में जो keyword यूज़ किया थे वो फिर से यूज़ करके देखेंगे कि make money online और इसे हम US छोड़ देंगे हमने search पर click किया और अभी यहाँ पर results आ जाएगा तो अब देख सकते हैं इसका search volume बहुत ज़्यादा है 74,000 उसके बाद SEO difficulty भी काफी ज़्यादा है 79, paid difficulty और cost per click यह अभी हम लोग नहीं रेखेंगे हम बस SEO difficulty को ही द्यान में रखेंगे यहाँ से आपको keyword ideas दगने को मिलेगा कि make money online, always to make money online इनका SEO difficulty बहुत ज़्यादा है उसके बाद content ideas भी दगने को मिलेगा और वो content कौन से website का है वो भी आप यहाँ से देख सकते हो तो हम new all keyword ideas पे click करेंगे इसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ से आपको सारी keywords मिल जाएंगे आप नहीं चाहेंगे कि इतने ज़्यादा SEO difficulty बाले keywords चूस करना है तो यहाँ पे भी filter है हम SEO difficulty पे जाएंगे और filter पे 0 to 35 जो easy दिखा रहा है उस पे click करेंगे उसके click करने के बाद यहाँ पे जितने भी keywords आगे हैं यह सारे keywords का difficulty 35 से कम है यह highest दिख रहा है 35 यह आप देख सकते हो इसका make money online GTA 5 इसका search volume भी काफी अच्छा है और SEO difficulty बास 8 है तो GTA 5 से कैसे पैसा कमाया जा सकता है यह बहुत सारे लोग search कर रहा है और हो सकते है कि अभी इतने ज्यादा article या इतना ज्यादा content नहीं है इसलिए SEO difficulty बहुत ही कम दिखा रहा है तो यह एक अच्छा keyword हो सकता है आपके लिए इसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारी keywords है जैसे यह देखिए इसका SEO difficulty है 9 make money online as a programmer इसका volume कम है तो volume इतना कम तो हम नहीं रखेंगे हम volume पर भी फिर से select करेंगे और at least 1000 to 10,000 यह हम select कर लेंगे तो 1000 to 10,000 और SEO difficulty up to 35 यह दो filter हमने apply कर लिया है और अभी यह जो 6 keyword हमें मिल गया है यह सारे keywords काफी अच्छा है इनका SEO difficulty 35 से कम है और search volume minimum जो है वो 1300 है तो यह आप सीधा copy to clipboard कर सकते है यह export to csd कर सकते है जैसा हमने इचले वीडियो kw finder में देखा था वैसा ही uber suggest भी related और questions देता है इसके साथ यह prepositions और comparison भी देता है यहाँ पर जैसे ही हमने filter apply कर लिया यह दो चीज़े 0 हो गया है related हम देख लेते हैं इसमें 35 results लिखा रहा है यह how to make money online gtf5 how to make money online as a teenager इसका भी search volume अच्छा है तो teenager कैसे पैसे करना सकते है online इसके उपर आप एक content बना सकते हो questions में अगर हम जाये तो how to make money online from home इसका volume है 1300 और इसे difficulty भी 27 है अभी ये tool ऐसा तो नहीं है कि 100% accurate है लेकिन as a beginner अगर आप free tool use करना चाते हो अगर आप paid tool के साथ नहीं जाना चाते हो या फिर paid tool effort नहीं कर सकते हो तो uber suggest एक अच्छा tool है as a beginner use करने के लिए तो आप देख सकते हो इसे use करना काफी easy है और ऐसे आप filter apply करके अपना मनपसंद keyword ढूंद सकते हो यानि कि कम difficulty और ज्यादा search volume है ऐसा keywords आप ढूंद सकते हो तो आप keyword research के लिए यह दूसरा टूल जो है uber suggest यूज़ करके देखना मिलेंगे अगले वीडियो में एक और keyword research tool के साथ